आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
थाना कमला नगर क्षेत्र में मैनेजर के घर हुई लूट की वारदात में शामिल दो शातिरों को गिरफ्तार कर लिया गया। मैनेजर के साथ फर्म में काम करने वाले कर्मचारी ने ही वारदात की योजना बनाई थी। पकड़े गए बदमाशों से नकदी के साथ जेवरात भी बरामद कर लिए गए हैं।
थाना कमला नगर के भगवान नगर बलकेश्वर में मैनेजर सुनील अग्रवाल के घर सरेशाम हुई लूट की वारदात में शामिल दो शातिरों को गिरफ्तार कर लिया है। मैनेजर के साथ फर्म में काम करने वाले कर्मचारी राजकुमार ने ही वारदात की योजना बनाई थी। लूट करने के लिए सोनू पंजाबी और कुलदीप को भेजा गया था। दोनों बदमाश सुनील की पत्नी रेनू और बेटे कृष्णा को बंधक बनाकर लाखों का माल लूट कर ले गए थे।
थाना कमला नगर में तीन एक दो हज़ार बाईस को एक तहरीर दी गई थी कि उन उनके घर में घुसकर दो लोगों ने उनके पैसे लूट लिए हैं और साथ में कुछ एक जेवरात और मोबाइल लेके चले गए। इसका खुलासा करते हुए पुलिस ने अड़तालीस घंटे के भीतर जो मेन अभियुक्त था उसको गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था और साढ़े पाँच लाख रुपए उसके पास से बरामद किए गए थे। जो शेष का बचा हुआ एक लाख रुपया बरामद किया गया है आज, और जो मंगलसूत्र मैं पेंडल है वो और जो मोबाइल लूट में गया था वो भी बरामद किया गया है और इस घटना से जुड़े हुए दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है।
भगवान नगर में रहने वाले सुनील अग्रवाल पास में ही गिर्राज फर्म में काम करते हैं। उसी फर्म में काम करने वाले राजकुमार ने सुनील को फर्म की रकम घर ले जाते हुए देख लिया था। पाँच छह लाख रुपए देख लूट की योजना बना डाली। पहले बदमाशों ने रैकी की, फिर फ्लैट पर धावा बोल दिया था। गरीब नगर जीवनी मंडी के रहने वाले कुलदीप और रजवाड़ा बलकेश्वर के रहने वाले राजकुमार उर्फ नैना के कब्जे से एक लाख रुपए, एक मंगलसूत्र, तमंचा और मोबाइल बरामद हुआ है।
जो दो लोग घर में घुसे थे उसमें से एक अभियुक्त जो शेष रह गया था नाम उसका नाम है कुलदीप, उसे गिरफ्तार किया गया है और उसके पास से बरामदगी हुई है। और इस जो घटना का मास्टरमाइंड था राजकुमार, जो उनके फैक्ट्री में जो उनका जो फैक्ट्री वहाँ पे है उसमें कार्यरत था, वो इसका मेन मास्टरमाइंड था और उसी ने पूरा प्लान बनाया था इन दोनों के साथ मिलकर, उसे भी गिरफ्तार किया गया है और उसके बाद से जो बरामदगी हुई है उसे भी आज उसे भी जब्त किया गया है। तो इस तरह से पूरे के पूरी घटना का पुलिस ने खुलासा कर दिया है और इस घटना में जितनी भी चीज़ का जितनी भी चीज़ की लूट हुई थी, पैसे की, पेंडल की, मोबाइल की, सबकी शत प्रतिशत बरामदगी हुई है। ये कमला नगर पुलिस के लिए बहुत ही सराहनीय कार्य है।
भगवान नगर में मैनेजर के घर लूट में शामिल एक बदमाश सोनू पंजाबी को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर जेल भेज चुकी है। सोनू पंजाबी के कब्जे से भी लूटी गई रकम बरामद हुई थी। मैनेजर के घर से रकम लूटने के बाद तीनों ने बंटवारा कर लिया था। शातिरों ने सपने में भी नहीं सोचा था कि वह वारदात के बाद पकड़े जाएंगे, लेकिन सी सी टी वी कैमरों में कैद हुए बदमाश पुलिस से बच नहीं पाए। Sea News के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।